हेलो फूडीज़, मैं Saba Firoz Sheikh and welcome to Saba's kitchen. मैं बना रही हूँ मटन कोरमा, जो कि शादियों में बावर्ची बनाते हैं ना, बिल्कुल वैसा ही मटन कोरमा आज हम बनाएंगे। देखिए, वैसे मटन कोरमा तो कई प्रकार से बनता है, हर कोई अपने तरीके से अलग-अलग वेरिएशंस में मटन कोरमा बनाते हैं, जिसमें से मुझे ये वाली रेसिपी जो मैं इस वीडियो में शेयर कर रही हूँ आप लोगों के साथ सबसे ज़्यादा आसान लगती है। और क्योंकि मैं इसे बनाऊंगी प्रेशर कुकर में तो ये बहुत ही झटपट बनकर तैयार भी हो जाएगी। तो फिर चलें बनाते हैं मटन कोरमा। लेकिन रेसिपी स्टार्ट करने से पहले अगर अब तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास ही में दिए हुए बेल आइकन पर भी क्लिक करें, जिससे कि आपको मेरे आने वाले हर नए वीडियोस की जानकारी नोटिफिकेशन द्वारा मिलती रहेंगी। मटन कोरमा बनाने के लिए सबसे पहले हम कर लेंगे थोड़ी सी प्रिपरेशन। तो सबसे पहले जैसे कि आप देख सकते हैं मिक्सर जार में मैंने ले लिए हैं फ्राइड ऑनियन। मैं 750 ग्राम मटन का कोरमा बनाऊंगी, तो 750 ग्राम यानी कि पौना किलो मटन के लिए मैंने 500 ग्राम प्याज को डीप फ्राई कर लिया। तली हुई प्याज का बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है कोरमा वगैरह में, तो इस तली हुई प्याज को मैंने पीस लिया। ये देखिए दरदरा सा पीसा है मैंने इसे। आप चाहें तो तली हुई प्याज को महीन पीस करके कोरमा में इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन मुझे कोरमे का मसाला जो है दरदरा सा हो, घट हो मसाला, मतलब कि करी जैसा मसाला नहीं होगा हमारा। नॉर्मली जैसे हम मटन बनाते हैं ना मसाला वगैरह पीस करके, तो टेक्सचर भी करी जैसा होता है, पतला सा। तो इसीलिए मैंने फ्राइड ऑनियन को दरदरा पीसा है, जो कि खाते समय मुंह में बिल्कुल भी नहीं आएगा, लिटरली गल चुकी होगी ये प्याज, लेकिन कोरमे का टेक्सचर आपको गाढ़ा दिखेगा। तो चलिए इसे साइड में रख दें। और अब दूसरी तैयारी हमें ये करनी है कि हम बना लेंगे काजू का पेस्ट। तो ये मैंने छोटे वाले मिक्सचर जार में ले लिए हैं 15 काजू, और काजू को मैं ग्राइंड करूंगी दूध के साथ। तो ये मैंने एक चौथाई कप दूध काजू में ही डालकर ये देखिए काजू को बिल्कुल महीन पीस लिया। तो अब फिलहाल के लिए इसे भी रख दे साइड में। और फिर ले लीजिए एक मिक्सिंग बाउल में 250 ग्राम ताज़ा दही, क्योंकि ताज़ा दही ज़्यादा खट्टा नहीं होता है। चलें आप दही में डाल दें थोड़े से सूखे मसाले, जैसे कि आप देखिए ये मैं ऐड कर रही हूँ 1 टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर से कलर बहुत ही अच्छा आता है और क्योंकि ये ज़्यादा स्पाइसी नहीं होती है इसलिए इसके बाद ऐड करें हाफ टी स्पून तीखी वाली लाल मिर्च पाउडर, वन एंड हाफ टी स्पून धनिया पाउडर, हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर और 1 टीस्पून करीब भुना ज़ीरा पाउडर। ज़ीरा को पैन में ड्राई रोस्ट करके पीस लें तो आपका भुना ज़ीरा पाउडर बनकर हो जाएगा तैयार। तो जैसे कि आप देखिए सारे मसाले मैंने दही में डालकर बढ़िया से मिला लिए, जिससे कि दही फिट भी गया और सभी मसाले इस दही में बेहतरीन तरीके से मिक्स भी हो गए। दही में मसाले मिलाने पर दही फटने का बिल्कुल भी चांस ही नहीं है। ना तो हमें फ्लेम बंद करने की ज़रूरत पड़ेगी और ना ही हमें वेट करना होगा कि भाई पहले मटन वगैरह ठंडा हो जाए उसके बाद दही डालकर भूनेंगे ताकि दही फटे ना। तो इसलिए बिल्कुल बेफिक्र होकर इत्मीनान से आप ये तीसरा प्रिपरेशन भी कंप्लीट कर लें और फिर इसे भी रख दें साइड में।
और फिर उसके बाद ले लीजिए तीन से चार हरी इलायची के दाने, एक चौथाई भाग जायफल का टुकड़ा और आधा टुकड़ा जावित्री का। तो चले अब इसे कूट करके हम तैयार कर लेंगे, इसका महीन सा पाउडर बना लेंगे। और मैं आपको बता दूं, इस पाउडर को हम सबसे आखिर में यूज़ करने वाले हैं। एंड ट्रस्ट मी, इस पाउडर से जो टेस्ट आएगा ना हमारे कोरमे में, वो बहुत ही अनबिलीवेबल होगा। आप इस पाउडर को बिल्कुल भी मिस मत करना। तो इसलिए तीनों को कूट करके महीन सा पाउडर बना करके रख दीजिए साइड में। तो जब आपकी ये सारी तैयारियां हो जाएं तो उसके बाद आप ले लीजिए गैस पर प्रेशर कुकर। जी हाँ, मटन कोरमा मैं बना रही हूँ प्रेशर कुकर में, जैसे कि मटन कोरमा जल्दी ही बन भी जाएगा क्योंकि बहुत ज़्यादा स्टफ़ तो है नहीं जो कि हमें डेग में इसे पकाने की ज़रूरत पड़े, तो इसलिए बेस्ट है प्रेशर कुकर में इसे बनाएं। तो प्रेशर कुकर में सबसे पहले क्या करें कि आप एक कप घी ले लें। जी हाँ, मटन कोरमा मैं देसी घी में बना रही हूँ क्योंकि देसी घी में जो मटन कोरमे का फ्लेवर आता है ना, ओ हो हो हो, मतलब आप सोच भी नहीं सकते, इतना टेम्पटिंग, इतना खाने में औसम लगता है ना। लेकिन फिर भी अगर आप घी नहीं चाहते हो तो जिस तेल में आपने प्याज तली है, आधा पौना कप तली हुई प्याज का तेल आप ले लें, क्योंकि उस तेल में फ्राइड ऑनियन का फ्लेवर जो आ जाता है। खैर मैं तो मटन कोरमा देसी घी में बना रही हूँ, तो इसलिए देसी घी के गर्म होते ही ये मैंने खड़े गरम मसाले में डाल दिए हैं दो तेज़पत्ता, दो इंच दालचीनी का टुकड़ा, तीन चार लौंग, एक स्टार फूल, एक बड़ी इलायची और आठ दस काली मिर्च। इसे मैं आधे या फिर एक मिनट के लिए फ्राई कर लूँगी चटकने और ब्राउन होने तक। और फिर खड़े मसाले ब्राउन होते ही मटन को घी में डालकर मैं कर लूँगी फ्राई। तो ये मैंने 750 ग्राम यानी कि पौना किलो मटन को पहले नल के नीचे पानी में खूब अच्छे से वॉश कर लिया और वॉश करने के बाद पानी खूब अच्छे से रिमूव करके मटन को फ्राई करें जब तक कि मटन का रंग ऐसे वाइट ना हो जाए। ये देखें, करीब सात आठ मिनट में मटन का कलर चेंज हो गया और काफ़ी सारा मटन ने पानी भी रिलीज़ कर दिया है। तो इस मटन से रिलीज़ हुए पानी को हम ज़्यादा नहीं चलाएंगे, बस थोड़ा सा पानी बर्न हो जाए और थोड़ा सा पानी बचा रहे तभी हम इसमें दही का मिक्सचर डालकर मिला लेंगे। दही वाला मिक्सचर डालते समय आपको फ्लेम बंद करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, बस इसे बढ़िया से मिला लें इस तरीके से, ये देखें। और फिर कुकर को ऊपर से ही ढक कर इसे हम लो मीडियम फ्लेम पर पका लेंगे। पाँच मिनट के लिए ही इसे पकाएं और फिर पाँच मिनट बाद ये देखें दही और मसाले का टेक्सचर मटन में कितना बढ़िया आया है। दही हमारा ज़रा भी नहीं फटा, देखने में बिल्कुल करी जैसा टेक्सचर लग रहा है ना। तो चलें अब इसमें तली हुई प्याज जिसे मैंने दरदरा पीस कर रखा था वो मैं ऐड कर लूँगी। ये आधा किलो तली हुई प्याज जो कि डीप फ्राई होने के बाद आप देख सकते हैं बिल्कुल एक कप करीब हो चुकी है। तो लीजिए सारी की सारी तली हुई प्याज मैंने डाल दी।
और अब इसी के साथ काजू का पेस्ट जो हमने प्रिपेयर किया था, इसे भी डाल दें। देखिए, काजू पेस्ट वाले मिक्सर जार को मैंने थोड़े से पानी से साफ़ करते हुए, खंगालते हुए पलट दिया कुकर में। और फिर इसी के साथ ही मैंने नमक ऐड कर लिया। मेरे स्वाद के अनुसार जितना नमक आप खाते हो, अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डालकर मिला लें। अगर आपको नमक का अंदाज़ा नहीं है तो एक और आधा छोटा चम्मच यानी कि वन एंड हाफ़ टी स्पून नमक डालकर मिला लें। वाह, ये देखिए अभी से घी और मसाला बिल्कुल ही सेपरेट है और पहले केवल दही डाला था तो करी जैसा टेक्सचर था हमारे मसाले का। और अब प्याज काजू का पेस्ट डालते ही कितना थिक हो गया है ना ये हमारा मसाला। और जैसे कि आप देखिए घी और मसाला दोनों ही बिल्कुल ही सेपरेट है। तो फ्राइड ऑनियन काजू का पेस्ट और नमक मिलाने के बाद ये मैं ऐड कर रही हूँ हाफ टी स्पून मीट मसाला। देखिए किसी भी ब्रांड का मीट मसाला आप चूज़ करें, मीट मसाला डालने से फ्लेवर जो है मटन कोरमे में और ज़्यादा एनहेंस होकर आएगा। और फिर इसी के साथ मैंने हाफ टी स्पून गरम मसाला भी ऐड कर लिया। चले अब मीट मसाला और गरम मसाला दोनों को ही बढ़िया से मिला लेते हैं। गैस मैंने मीडियम फ्लेम पर रखा हुआ है और मीडियम फ्लेम पर ये देखिए मटन कोरमे का टेक्सचर कितना ही लाजवाब होता जा रहा है। अभी से मसाला मेरा बेहतरीन भुन गया। तो चलो अब इस कोरमे में हम ऐड कर लेंगे पानी। तो ये मैंने एक कप पानी डाल दिया। 200 ml से 250 ml करीब पानी आप डाल दें। देखिए आप कोरमे की जितनी पतली कंसिस्टेंसी चाहते हो उस हिसाब से पानी डालकर मिलाएं, मतलब कि एक कप के बजाय आप डेढ़ कप पानी डाल सकते हैं। अब पानी मिलाने के बाद प्रेशर कुकर की लीड लगाएं और जितनी सीटी पर आपका मटन गल जाए उतनी सीटी पर मटन गलने तक इसे पका लें। खैर मैंने पाँच सीटी पर मटन को पका लिया और पाँच सीटी होते ही गैस को कर दिया बंद। और 10-15 मिनट वेट करने के बाद जब प्रेशर कुकर में से नेचुरली एयर रिलीज़ हो जाए तभी कुकर का ढक्कन खोलें ताकि कोरमे में तरी बढ़िया से सेट हो सके। ये देखें बहुत ही बेहतरीन मटन कोरमे का कलर और टेक्सचर आप देखें कितना बढ़िया आया है। मटन भी कम्प्लीटली गल गया। तो बस अब क्या करें कि जो इलायची, जावित्री और जायफल को कूट कर हमने पाउडर बनाया था वो सारा का सारा इस मटन कोरमे में डाल दें। और इतना ही नहीं, इसी के साथ एक टीस्पून केवड़ा एसेंस भी डाल दें। देखिए इससे कोरमे में बहुत ही रिच टेस्ट आएगा। मोस्टली बावर्ची कोरमे में केवड़ा एसेंस ऐड करते हैं जैसे कि मटन कोरमे का टेस्ट और ज़्यादा एनहेंस हो जाता है। तो फिलहाल ये दोनों को भी कोरमे में मिला लें और गैस को ऑन करके प्रेशर कुकर को ऊपर से ही ढककर मटन कोरमे को पाँच मिनट के लिए मध्यम आंच पर पका लें, ताकि आखिर में जो केवड़ा और कुटा हुआ हमने मसाला ऐड किया है ना वो अच्छे से मिक्स हो जाए हमारे इस मटन कोरमे में।
तो लीजिए पाँच मिनट हो गए, पाँच मिनट बाद गैस को कर दे बंद, क्योंकि फाइनली हमारा मटन कोरमा बनकर है तैयार। इसे आप गर्मा गर्म सर्व करें रोटी, चपाती, नान के साथ या फिर ज़ीरा राइस या बगरे चावल के साथ भी ये मटन कोरमा खाने में बहुत ही लाजवाब लगता है, बहुत ही औसम लगता है। और मैं आपको बता दूं, तंदूरी रोटी आप घर पर कैसे बनाएं इसका भी वीडियो मैंने अपलोड किया हुआ है मेरे चैनल पर। वीडियो लिंक आप आई बटन या फिर डिस्क्रिप्शन में चेक करें। So that's it for today guys. I hope आपको मटन कोरमे की आसान सी रेसिपी बेहद पसंद आई होगी। प्लीज़ मुझे कमेंट में बताएं ज़रूर। और जाने से पहले do subscribe my channel and hit the bell icon. Thanks for watching this video. मिलते हैं अगले वीडियो में एक ऐसी मज़ेदार सी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए take care and bye bye.